आज न्यू चैप्टर है budgetary control. तो budgetary control होता क्या है एक बार समझते हैं। बहुत छोटा सा चैप्टर है और एग्जाम में भी पूछा जाता है। सर देखते हैं सर budgetary control है क्या। तो आप एक बार फटाफट से मैं सारी चीज़ें बता दूं, पहले budgetary control के बारे में ओवरऑल बता दूं। जैसे मान लो एक एक्स वाई जेड कोई भी एक ऑर्गेनाइजेशन है, मान लेते हैं ऑर्गेनाइजेशन है हमारा एक्स वाई और जेड, एक कंपनी है। अब इस कंपनी ने बहुत सारे एक्टिविटी है, इस कंपनी का सेल्स, इस कंपनी का खर्चा, इस कंपनी का कैश, तो ये सारी चीज़ें कंपनी को मैनेज करना पड़ता है। अब मान लो 2010 और 2011, तो सेल्स जो था 2010 का वो मान लेते हैं 20 लाख रुपए है और यहाँ पे 18 लाख हुआ। और 2000 अगर 12 में हम बात करें तो यहाँ पे हो गया 15 लाख रुपए। तो आप देखोगे मेरा सेल्स ना कंसिस्टेंटली घट रहा है। तो यहाँ पे सवाल उठ जाता है कि सर ये सेल्स घट क्यों रहा है। तो जब हमने इसके कॉजेस ढूंढे, इसके कारण ढूंढे, रीजंस, तो हमें पता चला सेल्स कम होने का रीज़न है कि बहुत बार तो हमारा कस्टमर, कस्टमर खाली चला जाता था, सामान ही नहीं होता था अवेलेबल दुकान में, यानी हमारी प्लानिंग नहीं थी ठीक से। एक्सपेंस की हम बात करें तो कई बार खर्चा 15 लाख हो रहा है, कई बार 16 लाख हो रहा है, कई बार 10 लाख हो रहा है, तो ये भी एक तरीके से है। तो हम काम को स्टार्ट करने से पहले कितना सेल्स होना चाहिए, तो एक हम फोरकास्टिंग यानी एक होता है ना भविष्यवाणी, भविष्यवाणी करेंगे कि भैया 2013 में अब हमें सेल्स को 25 लाख करना है। 2013 में सेल्स को क्या करना है, हमें 25 लाख करना है। भविष्यवाणी है ये, एक फोरकास्टिंग है, प्रेडिक्शन है। तो सर जब 2013 में आप 25 लाख सेल करोगे तो सिर्फ सेल बोल देने से सेल नहीं होगा, इसके साथ साथ आपको बहुत सारी चीज़ें मैनेज करना होगा, क्योंकि सेल्स डिपेंड करेगा आपके मटेरियल पे।
सेल्स डिपेंड करेगा आपका एक्सपेंस पे, सेल्स डिपेंड करेगा लेबर पे। यानी जब आपके पास प्रोडक्ट अवेलेबल होगा तभी तो सेल कर पाओगे। तो हमने सेल्स 25 लाख सोचा, अब 25 लाख का सेल्स टारगेट तभी अचीव हो सकता है एक प्रॉपर तरीके से हमारे पास 25 लाख का मटेरियल भी पड़ा हो, दूसरा हमारे पास प्रॉपर तरीके से उसके लिए रिसोर्सेस लेबर वगैरह भी हो, तीसरा उस 25 लाख के लिए हम प्रॉपर एडवर्टीजमेंट भी करें। तो ये सारी चीज़ें हमें चाहिए। आपको बोला गया सर ये 25 लाख रुपए का आपको सेल करना है, बस सिंपल सी बात है, इसके लिए आपको इंतजाम करना है। तो जब आप इंतजाम करना इसका स्टार्ट करोगे, अरेंजमेंट करना इसका स्टार्ट करोगे, तो होगा क्या सर? तो होगा ये कि आपको पहले से ही आपने सोचा लिया कि भैया हमें गुड्स को खरीद लेना चाहिए, हमें 20 लाख का तो सामान गोडाउन में होना चाहिए, हमें एडवर्टीजमेंट के लिए खर्चा करना होगा, कम से कम तो पचास हज़ार रुपये तो लगाएंगे, हम ये प्रमोशन करेंगे वो करेंगे। तो that is call, आप सोच रहे हो ना कि हम ये चीज़ें बनाएंगे, ऐसा होना चाहिए, इसको बजट बोला जाता है। बजट हमेशा प्लानिंग से रिलेटेड है। बजट क्या है, आपके फ्यूचर में कितना होने वाला है उसको क्या बोलते हैं हम, बजट। उस बजट के हिसाब से हम अपने टारगेट को अचीव कर पाएंगे। अगर आपने बजट नहीं बनाया तो टारगेट अचीव करना आपके लिए पॉसिबल नहीं होता। तो यहाँ पे हमारा चैप्टर का नाम है बजटिंग। एक तो हम बजट बनाने वाले हैं सर, सेल्स का बजट बनाएंगे, किस किस का बजट बनाएंगे, एक्सपेंस का बजट बनाएंगे, फिक्स बनाएंगे, flexible बनाएंगे, कैश का बनाएंगे, कंट्रोल। उसके बाद इसको कंट्रोल कैसे किया जाता है, इसके टेक्निक्स, वो सारी बातें हैं। तो अगर देखा जाए हम बजट की डेफिनेशन की तरफ चले ना, तो कि सर क्या होता है बजट का मतलब, तो देखिए क्या लिखा हुआ है। सीएमए इंस्टीट्यूट ऑफ लंदन, उन्होंने कहा अ फाइनेंशियल और क्वांटिटेटिव स्टेटमेंट प्रिपेयर, मतलब एक हम इस तरीके से स्टेटमेंट बना लेंगे, कुछ काइंड ऑफ ऐसे स्टेटमेंट। तो यही होता है जहां पे डेबिट और क्रेडिट ना हो उसे क्या बोलते हैं, स्टेटमेंट। यहाँ पे लिख दिया भैया सेल्स ये है, वेरिएबल कॉस्ट ये है, फिक्स कॉस्ट ये है, मतलब एक्सेट्रा सारी चीज़ें। तो इन सभी को अगर देखा जाए ना तो इन सभी को बोला जाता है सिंपली स्टेटमेंट। तो कहता है एक क्वांटिटी, इसमें क्वांटिटी भी होगा, फाइनेंशियल इसमें अमाउंट भी होगा, prepare prior to defined period, मतलब दो साल बाद का हम बना रहे हैं, तो वो पीरियड प्रायर, पहले दो साल बाद की चीजों को हम आज बना रहे हैं। Prior of time of the policy to be आपका pressure during the period for the purpose of Attaining giving the objective. इस ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए जो हम पहले से ही कोई फाइनेंशियल स्टेटमेंट वगैरह कुछ भी बना के चलते हैं फ्यूचर से रिलेटेड, उसे हम बोलते हैं बजट। तो सर ये हो गया definition, definition of budget, budget की डेफिनेशन। तो सर इसके अंदर सिंपल सी अगर हम बात करें, थोड़ा थोड़ा आइडिया लग रहा होगा, जैसे जैसे हम क्वेश्चन करेंगे तो और आइडिया आएगा कि हम इसके अंदर क्या क्या सीखेंगे। मोटी मोटी बातें मैं यहाँ बताने जा रहा हूँ। सर इस चैप्टर के अंदर, बजट के अंदर जो हमारा रहने वाला है, तीन चार बजट के ऊपर अच्छा खासा फोकस रहेगा और एग्जाम में उसमें से बहुत पॉपुलर है जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सर नंबर वन, एक बजट होगा हमारा fix and fluctuation, flexible, fix and flexible budget. एक fix and fluctuation, flexible budget जो कि आज ही खत्म हो जाएगा। इसके बाद देखेंगे हम कैश बजट, जिसमें थोड़ा टाइम लगेगा, और जिनके पास एफएम है, एफएम में भी कैश बजट है, तो दोनों सेम ही है, कोई फ़र्क नहीं है। उसके बाद हम देखेंगे प्रोडक्शन, प्रोडक्शन बजट। ये तीन बजट मेनली हमारा फोकस पे रहेगा। इसके साथ साथ कुछ हेल्पिंग बजट भी है सर। सर हेल्पिंग बजट क्या है? जो सेल्स बजट, इसके साथ साथ देखा जाए तो परचेज बजट, और भी छोटे छोटे से खर्चे से रिलेटेड, यानी हम हर चीज़ का बजट बना सकते हैं ना। हम खाना खाने का बजट बनाते हैं, घर में बजट बनता है, तो नॉर्मली आपको बोला जाए कि भाई आपको दिवाली पे खर्चा करना है और दिवाली पे सारा अरेंजमेंट करना है, तो आप पहले बजट बनाओगे क्या क्या सामान लाना है और क्या क्या नहीं लाना है। तो हर चीज़ का बजट बनाया जा सकता है, लेकिन हमारे एग्जाम में सब्जेक्ट से रिलेटेड ये तीन बजट है जो बहुत फ्रिक्वेंटली और इनमें से कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। तो हम पहले फिक्स बजट को समझ लेंगे, फिक्स बजट और फ्लैक्चुएशन flexible budget, इन दोनों बजट को समझेंगे। इसके बाद हम धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप बढ़ेंगे और इस चैप्टर को ख़त्म कर पाएंगे।
तो सर हम फिक्स एंड flexible बजट की बात करते हैं कि होता क्या है फिक्स एंड flexible. तो इसके अंदर हमें एक फॉर्मेट में बना देता हूँ आपको, ताकि आपको बहुत जल्दी समझ में आने लगे। चलिए सर मेरे साथ साथ पहले क्या होता है फिक्स flexible, मैं फॉर्मेट बनाता हूँ, फिर आपको ज़्यादा समझ में आएगा। ये जितनी मर्जी लाइन खींच लो, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग रहेगा। आपका flexible budget, flexible budget, यहाँ आएगा पर्टिकुलर। चलिए सर अब इस कॉलम को समझते हैं। सबसे पहले हमने लिख लिया वेरिएबल कॉस्ट, उसके बाद आएगा सेमी वेरिएबल, उसके बाद आएगा फिक्स कॉस्ट, फिर आएगा हमारा टोटल कॉस्ट, फिर आएगा हमारा टोटल कॉस्ट। नाम दे देते हैं इसका ए बी और सी, और टोटल कॉस्ट होगा A plus B plus C. ठीक है, चलिए हम एक एक चीज़ को समझते जाएंगे और करते जाएंगे, फिर बड़ा आसान हो जाएगा, बहुत छोटा सा टॉपिक जो ख़त्म हो जाएगा। आपको ना यहाँ कैपेसिटी देगा, कैपेसिटी मतलब काम करने का क्षमता। मान लेते हैं मैंने कहा कि मेरी हंड्रेड परसेंट अगर मैं काम करूँगा तो मैं हज़ार यूनिट प्रिपेयर कर पाऊँगा। कितने यूनिट बना पाऊँगा मैं? हज़ार यूनिट। अब जवाब भी दीजिएगा साथ के साथ, कमेंट में पूछता जाऊँगा। अगर मैं पूछूँ कि मैं 80 परसेंट अगर काम करना चाहूँ तो बताइए मैं कितने यूनिट बना पाऊँगा? आप सभी से पूछ रहा हूँ जितने बच्चे लाइव हैं। अगर मैं 80 परसेंट काम करता हूँ कैपेसिटी तो बताइए कितने यूनिट मैं बना पाऊँगा? बताइए जवाब कमेंट में। आपको थोड़ा अब एंगेज होना पड़ेगा, मेरे साथ साथ जवाब देना पड़ेगा। गौरव ने जवाब दे दिया, साक्षी ने जवाब दे दिया, विवेक ने दे दिया 800। बहुत सही जवाब। अगर मैं कहूँ 40 परसेंट मैं अगर बनाऊंगा कैपेसिटी पे तो बताइए कितने यूनिट बनेगा? 40 परसेंट पे तो कितने बनेंगे सर? 40 परसेंट पे जवाब आ गया 400 यूनिट, 400 यूनिट। सभी ने जवाब दे दिया। साक्षी 40 पे 400 यूनिट होगा, ठीक है। यानी आपको ये चीजें समझ में आ गई। अगर मैं थोड़ा परसेंटेज हिला दूं 35% पे तो देखते हैं कौन जवाब देगा। 35% कैपेसिटी पे कितनी होगी बताइए? 35% कैपेसिटी पे कौन कौन बताएगा बताइए? 35% कैपेसिटी पे तो साढ़े तीन सौ विवेक ने दो दो बार लिख दिया, विवेक ने साढ़े तीन सौ, साढ़े तीन सौ, ठीक है। तो आप सभी ने मुझे बता दिया। अब बात करते हैं सर आगे की। अब मैंने कहा, थोड़ा सा एग्जाम्पल चेंज कर रहा हूं। मैंने कहा कि अगर मैं 80 परसेंट पे काम करता हूं ना तो मैं 8000 यूनिट बना पाता हूं। अगर मैं 80 परसेंट कैपेसिटी पे काम करूं तो मैं 8000 यूनिट बना पाता हूं। तो आपको जवाब देना है, अगर मैं 70 परसेंट कैपेसिटी पे काम करूं तो कितने यूनिट बना पाऊंगा, कितने यूनिट बना पाएंगे बताइए। अगर मैं 70 परसेंट पे काम करूं तो कितने यूनिट बनाऊंगा? तो गौरव ने जवाब दे दिया सर 7000। गौरव ने जवाब दे दिया 7000, सेवन थाउजेंड।
जवाब दे दिया सात हजार। साक्षी ने भी जवाब दे दिया सात हजार। तो सेवेंटी परसेंट। अब एक और सवाल पूछते हैं आपसे, देखते हैं आप जवाब दे पाएंगे कि नहीं दे पाएंगे। चालीस परसेंट कैपेसिटी पे मैं काम कर रहा हूं, अब यूनिट बता के दिखाइए आप। चालीस परसेंट पे, चालीस परसेंट पे निकाल के बताइए आप। गौरव ने, विवेक ने, साक्षी ने, सबने एक साथ जवाब दिया सर चार हजार। अब मैं आपके ही आंसर को थोड़ा सा डिटेल में लेके चलता हूं। सर ये वाला जो आंसर आपने निकाल के बताया होगा ना, वो पता है कैसे बताया होगा? ये वाला आंसर निकाल के आपने रखा होगा, इसी के थ्रू ये निकला होगा। ऐसा नहीं कि डायरेक्ट आपने निकाल लिया, मैंने तो ये बताया नहीं था, ये तो सर आपने निकाला है, ये तो पता ही नहीं था आपको, ये वाला डिजिट पता था। तो आपने क्या करा होगा कि भैया पहले तो आठ हज़ार बनाते हैं हम, तो डिवाइड कर दो, एट्टी परसेंट है तो डिवाइडेड बाय एट्टी रख दिया। अब मैंने सत्तर पे पूछा तो आप मल्टीप्लाई कर रहे हो सत्तर से। सेम अगर मैंने यहाँ पूछा तो स्टार्टिंग का बेस लिया आठ हज़ार और आपने डिवाइड कर दिया एट्टी से, और मैंने चालीस से पूछा तो चालीस इंटू करा। यानी सर जब कभी भी आपको डिफरेंट डिफरेंट परसेंटेज दे दे तो उसका यूनिट आप निकाल सकते हो, है ना। एक और क्वेश्चन पूछें, चलो बदल देते हैं अब ये दो क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन का अगर आपने जवाब दे दिया ना, फिर हम आ जाएंगे अगले टॉपिक पे। ये भी आपने जवाब दे दिया। अब तीसरा मान लेते हैं फिफ्टी परसेंट कैपेसिटी पे हम पैंतीस सौ यूनिट बना पा रहे हैं, तो मुझे ट्वेंटी परसेंट कैपेसिटी पे काम करना है तो कितने यूनिट बनाएंगे? अब बताइए। अगर आपको ऊपर वाला पॉइंट समझ में आ गया तो समझिए नीचे वाला भी समझ में आ गया। ये सभी भी ऐसे ही निकले हैं, इन सभी को भी बोलूंगा तो बेस आपने ये माना कि भैया पहले ये और डिवाइडेड बाय हंड्रेड कर दिया और जो जो रिक्वायरमेंट है मल्टीप्लाई करके आप निकालते गए। आप इसका बता दीजिए बस, अगर आपने इसका जवाब दे दिया तो फिर मैं आगे चल पड़ूंगा। साक्षी ने बोला चौदह सौ, चौदह सौ। विवेक ने भी चौदह सौ। यानी जी सर समझ में आ गया आपको। सर ये चौदह सौ कैसे आया? देखो आपका पैंतीस सौ था, इसको डिवाइड कर दिया आपने पचास परसेंट से और मैंने पूछा ट्वेंटी तो मल्टीप्लाई ट्वेंटी करा तो ये परसेंटेज आ गया। गौरव ने भी चौदह सौ, बिल्कुल ठीक। तो आपको flexible budget में ना एग्जामिनर एक परसेंटेज का सारा डेटा दे देगा, किसी एक परसेंटेज का, और बोलेगा आप डिफरेंट डिफरेंट परसेंटेज का अपने हिसाब से डेटा बनाइए। जैसे एग्जामिनर ने 80 परसेंट का डेटा दे दिया और बोल दिया 90 का खुद बनाओ और 100 का खुद बनाओ, और इनफैक्ट 100 नहीं 110 परसेंट, एक सौ बीस परसेंट, एक सौ तीस परसेंट का भी पूछ सकता है, तो वो आपको खुद बनाने को दिया जाएगा। तो वेरी सिंपल। तो वेरिएबल कॉस्ट के अंदर सबसे पहले अगर आपको यूनिट पता हो तो यहाँ वेरिएबल कॉस्ट में क्या क्या हो सकता है? मटेरियल है ना, लेबर। तो सर वेरिएबल कॉस्ट का मतलब जो यूनिट के साथ वेरी हो जाए। अगर आपको यूनिट पता चल गया, सपोज करो मैं इसी का एग्जांपल ले लूं या इसका एग्जांपल ले लेता हूं, तो आपने यहाँ पे यूनिट तो निकाल ही लिया, तो यूनिट निकाल लिया आपने और यूनिट से इसको मल्टीप्लाई करते जाएंगे और यहाँ पे ये आता जाएगा। तो सर यहाँ पे एक तो आपको गिवन होगा पहले से ही, हम क्वेश्चन भी करेंगे, और बाकी के सारे आप धीरे धीरे ये सब क्या करेंगे, आप फाइंड करते जाएंगे एज पर द यूनिट, यानी यूनिट बहुत रिक्वायरमेंट रहेगा। और क्या हो सकता है सर? और भी बहुत सारी चीज़ें, मटेरियल, लेबर और ओवरहेड हो सकता है। ओवरहेड, ओवरहेड का मतलब सर खर्चा, ओवरहेड का मतलब सर खर्चा। इसके बाद हम इसका कर लेंगे टोटल, ये वेरिएबल कॉस्ट आ गया टोटल, और इस टोटल को टोटल ए नाम दे, इस टोटल को टोटल ए नाम दे दिया, ठीक है। अब सेमी वेरिएबल समझते हैं क्या होता है। सेमी वेरिएबल होता है जिसके अंदर कुछ पार्ट फिक्स है और कुछ वेरिएबल है। एग्जाम्पल लूं तो बिजली का बिल, आप इलेक्ट्रिसिटी बिल कभी उठा के देखना अपने घर का, उसके अंदर अगर आपने पूरे महीने अगर घर में लाइट बंद कर दो, आप चले जाओ कहीं घूमने के लिए, तब भी बिजली का बिल आएगा। कुछ पार्ट हमारा फिक्स होता है, कुछ पार्ट हमारा वेरिएबल होता है। तो ऐसे खर्चे जिसका कुछ पार्ट हमारा फिक्स रहता है, कुछ पार्ट आपका वेरिएबल होता है, उसको हम बोलते हैं सेमी वेरिएबल। मतलब सेमी का मतलब पूरा वेरिएबल भी नहीं है और पूरा फिक्स भी नहीं।
पोस्टपेड कनेक्शन, आपने 199 का प्लान ले लिया, 199 तक तो आपका रेंटल आएगा, आप बात भी नहीं करोगे तब भी रेंटल आएगा, लेकिन उससे ज़्यादा अगर बात कर लिया इंटरनेशनल रोमिंग वगैरह में चले गए तो उसका एक्स्ट्रा बिल आ जाएगा। तो एक सर्टेन से बाकी वेरिएबल हो जाता है। सेमी वेरिएबल का मतलब होता है सम पार्ट फिक्स और सम पार्ट वेरिएबल। इसमें क्या-क्या हो सकता है सर? इसके अंदर ओवरहेड हो सकता है, ओवरहेड खर्चा। अब मैं आपसे सेमी वेरिएबल, ये वेरिएबल तो आपसे, चलो मैं ये भी पूछ लेता हूँ इधर एग्जांपल, ये मान लेते हैं हमारा 800 यूनिट का काम है, 800, तो आप मुझे बताइए 90% पे मैं बता देता हूँ 900 और 1000। अगर मटेरियल मेरा दो रुपये यूनिट है तो बताइए 100% कैपेसिटी पे कितना मटेरियल लगेगा, जवाब दीजिएगा। अगर मटेरियल दो रुपये यूनिट है तो 100% कैपेसिटी पे कितना पार्ट लगेगा, जवाब दीजिए। विवेक ने बिल्कुल सही जवाब दिया, 2000 2000, यानी ये बातें आपको समझ में आ रही है, दो दो हजार रुपये आ जाएगा, ठीक है। अब ओवरहेड में कुछ पार्ट हमारा होगा वेरिएबल और कुछ पार्ट होगा फिक्स्ड। अब मैंने कहा ओवरहेड मेरा बीस रुपए यूनिट है जिसमें से 20% फिक्स्ड है, तो सर बीस रुपए में से जो 20% है, 20% का मतलब कितना, चार रुपए तो फिक्स है और बाकी सोलह रुपए आपका वेरिएबल है। तो वेरिएबल तो सर यूनिट के साथ साथ बढ़ता घटता जाएगा, वेरिएबल तो यूनिट के साथ साथ बढ़ता घटता जाएगा, लेकिन जो फिक्स वाला पोर्शन रहेगा, वेरिएबल यूनिट के साथ बढ़ता घटता जाएगा, लेकिन जो फिक्स वाला पोर्शन रहेगा ना, ये फिक्स वाला, ये नहीं बढ़ेगा। अब समस्या आती है सर आप फिक्स कॉस्ट बोल रहे हैं तो मैं अगर फिक्स कॉस्ट लिखूंगा तो क्या यहाँ पे 800 इंटू में चार सोलह सौ लिखूंगा, क्या यहाँ पे 900 इंटू में चार छत्तीस सौ लिखूंगा, क्या यहाँ पे 1000 इंटू में चार चार हजार लिखूंगा? और आपने कहा कि फिक्स कॉस्ट तो बदलता नहीं, लेकिन बदल रहा है। मैंने कहा कि भैया फिक्स कॉस्ट नहीं बदलेगा जो फिक्स वाला पार्ट होगा। तो ऐसे केस में आपका हर जगह पे जो ये कॉस्टिंग आएगी हर जगह पे, वो हर जगह पे कितना रहने वाला है पता है आपको? चार हजार और चार हजार और चार हजार। ऐसा क्यों सर? क्योंकि फिक्स कॉस्ट हमेशा हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी पे डिटरमाइन होगा।
दोबारा मैं बोल रहा हूं, फिक्स कॉस्ट हमेशा हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी पे डिटरमाइन होगा। एक सवाल मैं आपसे पूछता हूं और जवाब दे के आप बताइएगा, समझ में आया ही नहीं। मैंने बोला चालीस रुपए मेरा है, इसमें से एट्टी परसेंट पार्ट हमारा फिक्स है, तो आप मुझे बताइए फिक्स कॉस्ट क्या होगा इस वाले पॉइंट के लिए। एट्टी परसेंट पार्ट फिक्स है चालीस रुपए के हिसाब से, तो मुझे बताइए फिक्स कॉस्ट क्या होगा, निकाल के बताइए फटाफट। देखते हैं कौन बच्चा जवाब दे पाता है। क्वेश्चन आपके सामने, आप निकाल के बताइए फटाफट। साक्षी का जवाब आया सर बत्तीस सौ रुपये फिक्स होगा। ओके, चालीस का अगर हम निकालें एट्टी परसेंट तो बत्तीस और हजार यूनिट है, तो विवेक का जवाब ठीक है, बत्तीस हजार होगा साक्षी। गौरव ने सिर्फ एक बत्तीस बता दिया, ये बत्तीस हजार होगा। तो हर किसी लेवल का क्या होगा, बत्तीस हजार। लेकिन वहीं आपसे पूछा जाए कि सर आठ रुपए तो आपने बता दिया कि वेरिएबल कॉस्ट है, और ये आठ रुपए जो आपका वेरिएबल कॉस्ट है, ये आठ रुपए मुझे बताइए, तो आठ रुपए क्या होगा हमारा, आठ सौ इंटू आठ, नौ सौ इंटू आठ और हजार इंटू आठ, आठ हजार। तो ये वेरिएबल पार्ट हो गया। तो आप देखिए हमारा ओवरहेड था, इसका प्राइसिंग लिख दिया मैंने, इसके कुछ हिस्से वेरिएबल कुछ हिस्से फिक्स, इस हिसाब से डिफाइन किया गया, इसलिए इसको नाम पता है क्या दे दिया गया, सेमी वेरिएबल। क्या आपको समझ में आया? तो मैं इसे मिटा दूं आपके लिए, सिर्फ फॉर्मेट अगले क्वेश्चन में आपसे पूछेंगे फिर। और ये अगर आपको समझ में आ गया है तो आप मुझे बताइए तो ताकि मैं आगे चल सकूं। ये साफ नीट एंड क्लीन आपके लिए फॉर्मेट है, ये सभी चीजें आपको निकालनी पड़ेंगी। समझ में आ गया क्या आपको? ये क्लियर है? चलिए फिक्स कॉस्ट, फिक्स कॉस्ट में जैसे मान लो डेप्रीशिएशन या मान लो एनी फिक्स कॉस्ट, डेप्रीशिएशन मान लेते हैं। तो डेप्रीशिएशन सर फिक्स कॉस्ट होता है, वो क्वेश्चन में गिवन होगा, हर रिस्पेक्ट ऑफ लेवल पे डेप्रीशिएशन होगा। सर यहाँ पे टोटल कर दे, ये आ गया टोटल ऑफ बी पार्ट और ये आ गया टोटल सी पार्ट।
ठीक है, और ये आ गया टोटल सी पार्ट। अब हमारे पास A part, B part, C part तीनों को जोड़ देंगे, एक हमें टोटल कॉस्ट मिल जाएगा और एग्जामिनर आपसे यही पूछेगा कि हमें बताइए टोटल कॉस्ट कितना है इस बजट के अंदर। समझे बात? यहाँ तक कोई दिक्कत? यहाँ तक कोई दिक्कत है तो बताइए, फिर एक क्वेश्चन ट्राई करेंगे हम। है कोई दिक्कत यहाँ तक? हाँ, पीडीएफ आज ही मिल जाएगी इसकी, आप नोटिंग करोगे ना, जो क्लास नोट हो रहा है उसका तो पीडीएफ दे ही रहा हूँ मैं, तो आज इसकी पीडीएफ मिल जाएगी और प्लस प्लस कुछ क्वेश्चन दूंगा उसकी भी पीडीएफ मिल जाएगी। आज flexible बजट हो जाएगा हमारा। चलिए सर, एक क्वेश्चन आपके सामने, मैंने पहले ही क्वेश्चन तैयार कर लिया है। और देखिए हर बच्चों से मैंने बोला हार्ड कॉपी के लिए तो आप बुक ले ले तो बेहतर है, बुक ले ले तो बेहतर है, बाकी मैं पीडीएफ फॉर्मेट दे सकता हूँ। चलिए देखिए, हम कोशिश करते हैं कि यहीं सॉल्व करके दिखाएं, है ना। हमें बनाना है सत्तर अस्सी नब्बे, ठीक है, चार कॉलम फॉर्मेट बना लेते हैं पहले, फिर इस क्वेश्चन को करेंगे। ठीक है, पहले फॉर्मेट बना लेते हैं। मेरी बस यही कोशिश है कि मैं इसको यहीं पे करके दिखाऊं ताकि कंपैरिजन हो जाए, अदरवाइज़ ये पीछे पेज पे हो सकता, कोई बात नहीं, करेंगे तो आप बस विजुअलिटी का बताइएगा, अगर आपको प्रॉपर विजुअल है तो मेरा काम बन जाएगा। क्वेश्चन आपको प्रॉपर दिखना चाहिए।
क्लियर क्वेश्चन दिख रहा है, आप बताइए मुझे। क्वेश्चन क्लियर विजुअल है तो फिर मैं इसे पढ़ के आगे करना चालू। यस, चलिए क्वेश्चन पढ़ देते हैं आपके लिए। क्वेश्चन कहता है ड्रॉ आ flexible budget, एक flexible budget बनाना है फॉर ओवरहेड एक्सपेंस, और खर्चे का है ये, on the basis of following data available. Determine overhead आपका 70%, 80%, 90% प्लांट कैपेसिटी, यानी ये 3% पे बनाना है। एक बनाना है आपको 70%, एक 80% और एक 90%। और present at 80% capacity variable overhead given है आपको, 80% कैपेसिटी पे कुछ चीज़ें दी दी है, यानी 80% कैपेसिटी की जानकारी आपको दी जा रही है, सत्तर अस्सी की दी जा रही है, 70, 80 और 90। ओके, एक मिनट, कहीं 70, 80 और 90, एक कॉलम एक्स्ट्रा बना दिया। चलो क्वेश्चन बड़ा कर सकते हैं, जरूरत ही नहीं है। कहने का मतलब आपको 80% पे दे रखा है और 90, 70 और 90 पे बनाना है आपको। 70 पे या सीक्वेंस में लेके चलें, चलो 70 और 90 पे बना, ठीक है। चलिए सर, अब ये सबसे पहले कहता है कि हमारा इनडायरेक्ट लेबर बारह हज़ार रुपये का खर्चा हुआ। तो लेबर जहाँ पे फिक्स बोला उसके लिए फिक्स शब्द का इस्तेमाल है, जहाँ पे वेरिएबल है उसके लिए वेरिएबल इस्तेमाल का है। आपका स्टोर इंक्लूड स्पेयर्स चार हज़ार रुपये, सेमी वेरिएबल इसने दे दिया, पावर फिक्स ये और इसका टोटल दे दिया इसने, रिपेयर आपको दे दिया इसने, फिक्स ओवरहेड आपको अलग दे दिया, डेप्रीशिएशन इंश्योरेंस सैलरी ये फिक्स है, टोटल ओवरहेड आपके सामने आ गया बासठ हज़ार रुपये, एस्टिमेट डायरेक्ट लेबर आवर आपको ये दे दिया और इसके साथ साथ हमें जो भी बोलना है करना है। तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं वेरिएबल के बाद semi variable, semi variable cost, थोड़ा शॉर्ट फॉर्म लिख रहा हूँ, ठीक है ना। इसके बाद ले लेंगे फिक्स को। पहले जो दे रखा है उससे तो बना ले हम बजट। कहता है हमारा इनडायरेक्ट लेबर, ऐसा कुछ नहीं बोला क्या है, इनडायरेक्ट लेबर पे आ जाते हैं। सर लेबर का खर्चा बारह हज़ार, लेबर के बाद है हमारा स्टोर इंक्लूड स्पेयर्स, कुछ नहीं बोला, स्टोर इंक्लूड स्पेयर्स का खर्चा आ गया चार हज़ार, ये वेरिएबल है। इसके बाद आ जाते हैं सेमी वेरिएबल में पावर कहता है सर बीस हज़ार का खर्चा था जिसमें से कुछ पार्ट फिक्स है और कुछ पार्ट वेरिएबल है। तो फिक्स पार्ट की अगर हम बात करें तो सिक्सटी परसेंट पार्ट हमारा फिक्स है और फोर्टी परसेंट वेरिएबल है। तो फिक्स पार्ट सिक्सटी परसेंट बीस हज़ार का सिक्सटी परसेंट यहीं लिख देते हैं, बीस हज़ार का सिक्सटी परसेंट तो बारह हज़ार, और वेरिएबल हो जाएगा बीस हज़ार का फोर्टी परसेंट तो हो जाएगा आठ हज़ार, यानी ये भी हो गया हमारा। रिपेयर एंड मेंटेनेंस, इसके अंदर भी कहता है सिक्सटी परसेंट फिक्स और वेरिएबल फोर्टी, दो हज़ार रुपये है। सर और जगह चाहिए होगा हमें, आ जाते हैं रिपेयर, तो यहाँ भी फिक्स है और यहाँ भी वेरिएबल है। सर यहाँ फिक्स कितने हैं, दो हज़ार का, कितने परसेंट कहा इसने, थर्टी परसेंट, तो सर दो हज़ार का थर्टी परसेंट होता है हमारा छः सौ, वेरिएबल क्या होगा दो हज़ार का सेवेंटी परसेंट, दैट इज चौदह सौ रुपये। पहले हम एक परसेंट वाला बना लें, उसके बाद अगला हम बना पाएंगे। चलिए सर अब आगे कहता है कि फिक्स ओवरहेड है, डेप्रीसिएशन इंश्योरेंस सैलरी, तो सर फिक्स ओवरहेड है क्वेश्चन को थोड़ा सा ऊपर लेके चलते चलिए सर तो थोड़ा और ऊपर ले जाते हैं। ठीक है, आपको सिर्फ विजुअल के लिए है ये। बारह हज़ार, आठ हज़ार, छः सौ, फिक्स में, फिक्स में कहता है सर डेप्रीशिएशन, तो डेप्रीशिएशन कितने का है? ग्यारह हज़ार। डेप्रीशिएशन के बाद इंश्योरेंस, सर इंश्योरेंस कितने का है? तीन हज़ार। इंश्योरेंस के बाद सैलरी, सैलरी कितने का है हमारा? वन थाउजेंड, टेन थाउजेंड। इसके बाद आ जाएगा टोटल। करिए सर टोटल कर लेते हैं। बारह और चार सोलह, बीस, बाईस, ग्यारह, इक्कीस और तीन चौबीस, और अब आएगा टोटल, जिसके अंदर A plus B plus C रखा था। A plus B plus C करें सोलह और बारह और चौबीस, तो हालांकि यहाँ पे आने वाला है बासठ ही, लेकिन फिर भी मैं करके दिखा देता हूँ। सर परसेंटेज रॉन्ग है, कौन सा परसेंटेज रॉन्ग है? तीस सत्तर, अच्छा साठ चालीस है, मैंने गलत ले लिया, ये तीस है ना, ठीक है चलो चलो चलो, बता दिया आपने तो गलत ही, कोई बात नहीं, टोटलिंग पे फ़र्क नहीं पड़ेगा, परसेंटेज मैंने रॉन्ग लिया। अरे।
चलिए तीस सत्तर पावर है तो छः हज़ार और साठ चालीस ये है बारह सौ और आठ सौ, ठीक है, सोलह हज़ार, बाईस हज़ार, चौबीस हज़ार, देखिए बासठ हज़ार जो कि आपको क्वेश्चन में दे रखा था बासठ हज़ार। अब क्वेश्चन कहता है सर सेवेंटी परसेंट पे भी बनाइए आप, तो सर वेरिएबल कॉस्ट ये एटी परसेंट पे है, तो मैं पहले लेबर की बात करूंगा। लेबर, लेबर आपका बारह हज़ार रुपये, अगर ये सेवेंटी परसेंट है तो डिवाइडेड बाय सेवेंटी, हमें चाहिए, सॉरी एट्टी परसेंट पे है तो डिवाइडेड बाय एट्टी, चाहिए जितने पे रिक्वायरमेंट यहाँ लिखते हैं, जैसे वहाँ निकाला था हमने। तो सर लेबर अगर मुझसे सत्तर परसेंट पे पूछो तो बारह हज़ार डिवाइडेड बाय एट्टी, या तो इसका दूसरा तरीका है पहले आप इसे हंड्रेड परसेंट बना लो। किसी को भी हंड्रेड परसेंट बनाने का तरीका क्या है, जितने परसेंट दे रखा है और इंटू में हंड्रेड कर दो, वो हंड्रेड परसेंट बन जाएगा। That is बारह हज़ार डिवाइडेड बाई एट्टी इंटू में हंड्रेड, पंद्रह हज़ार आ गया। अब पंद्रह हज़ार हंड्रेड परसेंट है उसका निकालते जाओ, पंद्रह हज़ार का सत्तर परसेंट निकाल लो आप, दस पाँच सौ। और इसको भी जब आप सॉल्व करोगे ना जो मैंने लिखा है, तो बारह हज़ार डिवाइडेड बाय एट्टी इंटू में सत्तर, तो भी दस पाँच सौ आएगा, ठीक है। नाइन्टी परसेंट पंद्रह हज़ार का तेरह पाँच सौ। सेम ऐसे मैं स्टोर का निकाल लेता हूँ, पहले हंड्रेड निकाल लो, वो ज़्यादा बढ़िया है, कैलकुलेटर पर हो जाएगा। सर चार हज़ार जो है वो अस्सी परसेंट के बराबर है, इंटू हंड्रेड करके निकाल लेते हैं, तो चार हज़ार divided by eighty into hundred, sir पाँच हज़ार आ रहा है। अब पाँच हज़ार का परसेंटेज खटाखट निकालते जाओ, सात पंचे पैंतीस सौ और नौ पंचे पैंतालीस। फिक्स कॉस्ट तो सर फिक्स ही रहेगा, वेरिएबल कॉस्ट चेंज हो जाएगा, किसका, पावर का। सर पावर चौदह हज़ार वेरिएबल कॉस्ट है, डिवाइडेड बाय एट्टी परसेंट पे इंटू में हंड्रेड, तो चौदह हज़ार डिवाइडेड बाय एट्टी इंटू में हंड्रेड, सत्रह हज़ार पाँच सौ, सत्रह हज़ार पाँच सौ का सत्तर परसेंट ये आ जाएगा हमारा बारह दो सौ पचास, और सत्रह हज़ार पाँच सौ का नाइन्टी परसेंट पंद्रह सात सौ पचास, पंद्रह सात सौ पचास। पहले यहाँ तक देखिए समझ में आ रहा है, किसी को डाउट है क्या? यहाँ तक बताइए जो मैं कर रहा हूँ समझ में आ रहा है या किसी को डाउट है तो हम आगे चलें।
क्लियर सर, ठीक है। अब ऐसे ही फिक्स इसका 1200 है तो ये तो फिक्स ही रहने वाला है सर। अब वेरिएबल बदल देंगे 800 को, तो अब वेरिएबल यहाँ मैं निकाल रहा हूँ, यहाँ निकाल देता हूँ, मार्कर बदल देते हैं। चलो वेरिएबल देखा जाए हमारा 800 है और ये 80 परसेंट कैपेसिटी पे है, तो इंटू हंड्रेड यानी हज़ार आ गया। हज़ार का फटाफट निकाल लो, हज़ार का सत्तर सात सौ और हज़ार का नब्बे नौ सौ, फटाफट आ गया। ये फिक्स कॉस्ट है, ये तो बदल ही नहीं सकता सर, यानी फिक्स कॉस्ट जो क्वेश्चन में दे देगा वो एवरी टाइम पे रहेगा। अगर क्वेश्चन में फिक्स कॉस्ट यूनिट के टर्म्स में देगा तो आपको किस पे लेना है। अब बोलोगे सर आपने मुझे अभी बताया था कि फिक्स कॉस्ट हमेशा हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी पे वर्क करेगा, तो फिक्स कॉस्ट अगर यूनिट के टर्म्स में देगा तो हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी के वर्क करेगा, अगर अमाउंट के टर्म्स में देगा तो वही अमाउंट हर जगह चलेगा, इसका भी ध्यान रखना। तो चलिए सर छः हज़ार बाईस बारह दो सौ पचास बारह सौ और सात सौ, ये आ गया बीस हज़ार एक सौ पचास, ठीक है। ऐसे ही छः हज़ार पंद्रह सात सौ पचास बारह सौ दस नौ तेईस आठ सौ पचास, ऐसे ही आ गया ग्यारह हज़ार तीन हज़ार, ये तो हर जगह चौबीस ही रहेगा, ये फिक्स ही। अब टोटल कर लेते हैं, यहाँ का टोटल दस पाँच ग्यारह तीन चौदह हज़ार, यहाँ पे आपका आ जाएगा चौदह और चार अठारह हज़ार, सर चौदह हज़ार बीस एक सौ पचास और प्लस चौबीस हज़ार, इसका आ गया अट्ठावन एक सौ पचास, सत्तर परसेंट पे ना है वो, अठारह हज़ार तेईस आठ सौ प्लस चौबीस, क्या गया पैंसठ आठ सौ। सर ये लो बन गया हमारा बजट। कौन सा बजट है सर? Flexible budget. सर ये है हमारा flexible budget. किसी को डाउट है तो बताइए इस वाले क्वेश्चन में। एक क्वेश्चन आपको दिया है, एक दो क्वेश्चन और दे दूंगा मैं ऐसे छोटे छोटे, अभी पीडीएफ बना के आ, जाके थोड़ी देर बाद पीडीएफ बना के डाल दूंगा, सो that आप प्रैक्टिस कर पाओ। और flexible budget अगली क्लास में डाउट लेके एक क्वेश्चन मुझे और कराना है वैसे flexible budget का, ढूंढ के देखूंगा कहाँ है वो। तो flexible budget का हमारा क्वेश्चन हो जाएगा ख़त्म। फिर हमारा रहेगा कैश बजट। कैश बजट आपके जो है उसके बाद फिर प्रोडक्शन, फिर चैप्टर ये जाएगा। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, टेन ईयर ले लीजिएगा। और मोस्ट इंपॉर्टेंट, और ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है एग्जाम में, मैं हर बार बोलूँगा मैक्सिमम टाइम तक ये पूछा गया है। तो क्लियर है सर? कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ लीजिए।
कहना है सर ये 80 परसेंट से डिवाइड करा, एक बार समझा दो। 80 से डिवाइड क्यों किया? क्योंकि आपको ना, आप ध्यान से देखो तो आपको 80 परसेंट की सारी डिटेल गिवन थी, ये डिटेल आपको पहले से ही दे रखा था, ये देख लो आप। और लास्ट में एक क्वेश्चन पूछ सकता है, estimate direct labour hour, per hour निकालना हो तो इन सारे खर्चे को डायरेक्ट लेबर आवर से डिवाइड कर देंगे। हालाँकि क्वेश्चन ने बोला नहीं था, कहता है ओवरहेड, तो डायरेक्ट लेबर आवर से बस डिवाइड करोगे वो आ जाएगा। तो सर 80 परसेंट पे बारह हज़ार। अब देखो मैं सिंपल बोलूँ कि आपने 10 परसेंट खर्च किए दस रुपए, आपने 10 परसेंट खर्च किए दस रुपए, तो बचाओ 20 परसेंट के लिए कितना खर्च होगे? तो आप बोल दोगे सर 20 परसेंट के लिए लो जी बहुत सिंपल सी बात है बीस रुपए खर्चेंगे। अब मुद्दे की बात है 20 आया कैसे? ये आपने 10 को पहले डिवाइड किया 10 से और इसको इंटू बीस से किया, या पहले 100 परसेंट आपने सौ रुपये दिमाग में बनाया, उसके बाद इसका आपने 20 परसेंट निकाल लिया, उसके बाद आपने इसका 20 परसेंट क्या करा, निकाल लिया। देखिए आप फटाफट क्लियर हो गया विवेक 80 परसेंट। चलिए तो नेक्स्ट क्लास अगेन कल, कल की क्लास सुबह मॉर्निंग में रहेगी 9:30, जैसे मैंने बताया था टीटीएस और एमडब्ल्यूएफ टाइम टेबल, क्योंकि सुबह का टाइम बन नहीं पा रहा, सुबह 9:30 कल रखूँगा, और होगा तो मैं रेगुलर ही 9:30 कर दूँगा जो फिक्स हो जाए एक टाइम। 9:30 कल हम इसके आगे करेंगे, मतलब जल्दी जल्दी अब मुझे ये सारा आपका चैप्टर करवाना है। फाइनेंशियल मैनेजमेंट के अंदर जो हम कर रहे हैं कैश बजट वाला टॉपिक, इसी के अंदर जब मैं अगली क्लास में करूँगा तो फाइनेंशियल मैनेजमेंट और इसको दोनों को एक साथ ही समझ के चलेंगे, दोनों टॉपिक हमारा ख़त्म हो जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर सेम टाइम पे साढ़े नौ बजे, साढ़े दस, आज तो थोड़ा लेट हो गए थे, साढ़े नौ बजे कल क्लास रहेगी, ठीक है। कोई डाउट नहीं है तो लीव कर सकते हैं। टेक केयर, बाय, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में।